Hello friends, welcome to my channel Learning Titles. So guys, आज का हमारा टॉपिक है कंपोजिशन एंड कॉम्प्रिहेंशन। दोस्तों, बहुत लोगों के मन में ये सवाल उठते हैं, इसलिए आज मैंने इस पे वीडियो बनाई है। सो, सिर्फ दो मिनट दीजिए, मैं आपको ये बिल्कुल क्लियर करने वाला हूँ। सो, दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे कंपोजिशंस क्या होते हैं। दोस्तों, कंपोजिशन एक वे है, एक तरीका है जिसमें हम बहुत सी चीज़ें मिक्स कर देते हैं और उसके बाद बनाते हैं। यानी ज़्यादातर हमने क्लास में देखा है कि कंपोजिशन को हम notice, message, letter writing, post card ये सब कहते हैं। दोस्तों, ये बात सही है। नोटिस, मैसेज, लाइट, लेटर राइटिंग, इन सब में हम जो भी बात लिखते हैं वो ढेर सारी चीज़ों को कंपोज करके लिखते हैं, इसलिए ये हमारी कंपोजिशंस में आती हैं और इन्हें हम कहते हैं कंपोजिशन। सो, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कॉम्प्रिहेंशन के बारे में। दोस्तों, ज़्यादातर लोग इसकी प्रोनाउंसिएशन करने में गड़बड़ कर देते हैं, इसे हम कॉम्प्रिहेंशन कहते हैं। तो दोस्तों, कॉम्प्रिहेंशन का मतलब होता है कि किसी चीज़ को अपने वे में समझना। कॉम्प्रिहेंशन का मतलब ही है अपने वे में किसी चीज़ को समझना। जिसे आप पेपर्स में, एग्ज़ाम में किसी अनसीन पैसेज, जिसे हम अनसीन पैसेज कहते हैं, उन्हें रीड करते हैं, उन्हें अपनी भाषा में समझते हैं, उसके बाद आंसर देते हैं, ठीक है। और एस्से, एस्से को हम अपनी भाषा में, मतलब अपने तरीके से ही लिखते हैं। तो इसलिए दोस्तों, अनसीन पैसेज, एस्से, ये दो चीज़ें हमारी कॉम्प्रिहेंशन में आती हैं। दोस्तों, इसीलिए कॉम्प्रिहेंशन और कंपोजिशन पे कोई चैप्टर नहीं बनते, क्योंकि ये बहुत आसान सी चीज़ें होती हैं। सो दोस्तों, आखिर में मैं यही कहना चाहूँगा, आज की मेरी वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो सो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, लाइक करना और एक बार मेरे चैनल पे जाके देखना। मेरे चैनल पे ग्रामर के सभी चैप्टर्स हैं, वो भी क्लियरली अंडरस्टैंडिंग के साथ। सो दोस्तों, press the bell icon to get next video and take care. Goodbye, thank you.